हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई चैनल आज हम बात करेगे कि आपकी निटिंग जो है निटिंग किस तरीके से करी जाती है इससे पहले हमने विविंग के बारे में पढ़ा था कि विविंग जो है यह आपके दो यान से करा जाता है एक आपका वार्फ यान और दूसरा आपका łफ्रियाइ Dal a account करते कि आपकी निटिंग जो होती कि अपका यह वस्त्स निर्मान मदलब हैपका जो फैब्रिक कंस्ट्रक्शन होता है ऊसमें दूसरी सबसे महत्पूर्ण सबसे सिम्पूर्टेट जो मेंथ़ड है वह आपका निटिंग का आप जो आपके तीन मैथड आते हैं पहला था आपका विविंग प्रॉसेस दूसरा आपका निटिंग और तीसरा आपका फैल्टिंग तो हमने विविंग तो पढ़ चुके हैं अब हम बात करते कि आपका निटिंग क्या होता है निटिंग जो है आपके यह दूसरी सबसे महत्पून विदी होती है आपकी निटिंग वहक परकिरिया है जिसमें वस्त निर्मान के लिए धागों को लूप में निर्मित किया जाता है कि जो आपकी निटिंग जो प्रॉसेस है इसमें क्या करते हैं कपड़े को बनाने के लिए आपके जो धागे हैं आप उनको किसमें बनाते हो आप उसको लूप में उसको निर्वित करते हो जो एक दूसरे से गुते होते हैं इसमें आपका एक धागा दूसरे धागे से क्या होता है उसको एक दूसरे में गुता हुआ रहता है वस्त को एक धागे अत्वा अलग अलग धागो द्वारा भी बनाया जा सकता है मतलब जो आ knitting process यह आपके एक धागे से भी बनाया जा सकता है और आप इसको अलग-लग धागों से भी आप इसको बना सकते हूं knitting को इस परकार भी परिभासित किया जा सकता है एक अत्वा कई अलग-अलग धागों द्वारा फंदों को गूत कर वस्त निर्मान की परकिरिया जो है वो करी जा सकती है तो इसमें यही चीज बताए गई है कि जो आपका knitting process है यह आप एक धागों से भी कर सकते हो या फिर आप इसको अलग-अलग धागों से भी आप इसको कर सकते हो आप इसमें क्या करते हो आप फंदों को एक दूसरे में इसको गूत कर आप जो आपका वस्त रहे आप उसको तयार करते हो इसके बाद बोला गया है कि एक वरग इंच में गिने गई टाको अत्वा लूपों की संख्या दुआरा निटिड फैब्रिक का अंदाजा लगाया जा सकता है मतलब आपका जो एक इंच जैसे आपने जो विविंग में पढ़ा था कि हम वन स्क्वार इंच के अंदर देखते थे इसी तरीके से हम यहाँ पर भी देखेगे कि जो हमारे एक वरग जो इंच है उसमें हमारे गिने गई टाको अत्वा जो लूप है उनकी संख्या से क्या कर स सकते हैं हम अपने निटेड फैबरिक का अंदाजा लगा सकते हैं कि वह हमारा फैबरिक जो है वह किस क्वालिटी में है चोडाई में दिखने वाले जो लूपों की जो लाइन होती है उनको वॉल्स कहा जाता है सेम जैसे हमने विविंग प्रॉसेस में पढ़ा था यहाँ कि आपके चोडाई में दिखने वाले जो लूप की जो लाइन होती है उसको यहाँ पर कर्स कहा जाता है तो यह आपका knitting में और weaving में difference है कि जो यहाँ पर चोड़ाई में जो आपको loop की जो line दिखते है वो कैसी होते है यहाँ पर उसको वाल्स कहते है और जो आपकी लंबाई में जो आपको line दिखते है उसको आप क्या बोलते हो कोर्स बोलते हो निटेड फंदो को सम्मानता टाके अथवा stitch कहा जाता है जो निटेड फैब्रिक के जो फंदे होते है उनमें जो सम्मानता जो आपके एक पैलर जो आपके टाके या फिर जो आपके इस्टिच जो आपके टाके होते हो उसको आप क्या बोलते हो आप उनको stitch भ उसमें एक इंच में आपके कितने ताने और कितने बाने की जो आपके टाके की जो संक्या है वो कितने है उनको आप किस चीज से मेजर करते हो आप उनको काउंट से मेजर करते हो ठीक है उनको आप काउंट भी बोल सकते हो कि आपके एक वर के इंच में आपके कितने ताने के आ आप इनको किस चीज से मेजर कर सकते हो, आप इनको काउंट से मेजर करते हो, मसीन पर परती इकाई चोड़ाई, सुईयों अत्वर टाकों की संख्या दुआरा कपडों को प्राप्त उतकर्षता, ग्रेज कहलाती है, मतलब जो आपकी मसीन के दुआरा, आप जो परती इंच मे जो आप चोड़ाई में जो सुई देखते हो, या फिर टाकों की जो संख्या देखते हो, वो आपको कपडों का क्या चीज बताता है, कपडों की उसकर्षता, जिसको आप ग्रेज भी बोलते हो, यह चीज आपको कहां से पता चलते हैं, यह आपको जो मसीन की जो परती काई कि जो चोड़ाई है सुई और जो आपके टाकों की संक्या है उसके द्वारा आप इस चीज का पता लगाते हो इसके बाद बोल गया है कि ग्रेज नंबर जितना अधिक होगा कि जो आपका ग्रेज है वो जितना अधिक होगा उतना ही आपका जो कपड़ा है उतने ही आपके होगा ग्लोफ होगा मैंसा आपकी निष्चित होती है इस संख्या को machine संक्या क्या बोल सकते हूं इस संग्या को क्या बहुना में सब्मसीं कट Erm या कट अफ में से नाम से बी Unterstüt Wilson में जान सकते हूं तो यह चीज Serow आपकी निटिंग कर सकते हो कि सहने दया प्रफेजिक वन के लाई में से कर सकते हो और में सब्सक् thumb करसकता हूँ जोटिंग है ये आपका थागों को लूप में निर्मिद करके ये तब बनाए जाता है कि निटिंग ये आपके एक धागे से भी बनते हैं और आप इस को अलगलग धागों से भी कर सकते हो और इसमें क्या चीज बताए गई है कि जो आपके knitting है तो इस में जो आपके छौडाई में जो आपके को loop की जो line दिखती है उसको आप walls बोलते हो और जो लंबाई में आपको loop की जो line दिखती हो सको आप courses बोलते हो तो येचीज याद रखना है इसमें confused मत होना कि आपका weaving में किया चीज यति कितने परकार से करते हैं जैसे हमने सी आपकी इटिंग है वार्फ नी जाता है तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं आपकी जोça से सबसे पहली चीज नाम से भी जानते हो ऊपक्टोर्स के आरपार उसको आपकी आरपार अ outright जो बनाते चली जाते को उसको नहीं व dedim उसको क्या बोलता है उसको आपकी वैफ्ट निटिंग कहा जाता है जो अपके ठाबे के साहथ साथ ㅎ आप डालते चले जाते ओक तब कैसे उसको डाले जाते हैं उसको आप क्या बोलते हो वैफ्ट निटिंग कहा जाता है वैफ्ट निटिंग हाथ दुआरा अथवा मसीन दुआरा की जा सकती है जो आपकी वैफ्ट निटिंग है यह आप इसको हाथ से भी कर सकती हो और दूसरी चीज आप इसको मसीन के दुआरा भी आप कर सकते हूँ, दो सुईवी की सहाइता से की जाने वाली knitting, WEFT knitting होती है, जो आप दो सुईवी की हैप से जो आप निटिंग करते ही ह। टिक है उनको क्या बोला जाता के लिए सर्कूलर अथवा ही तो क्ने वाली हैप से करते हैं, जो उपयोग किया जाता है जो आपकी weft knitting है अगर आप इसको किस से करे हो अगर आप ये machine के द्वारा कर रहे हो तो आप इसमें किस तरह के blade का use करते हो आप इसमें circular blade का या फिर जो आपके flat blade होते है आप उनका प्रयोग इसमें कर सकते हो जो weft knitting है अगर आप उसमें CD line जो देखोगे वो आपको कैसी दिखाई देगी वो आपको V word जो आपका alphabet जो V होता है उसके जैसी ये आपको दिखाई देती है उसकी जो line की जो पंक्ति है वो आपको कैसी दिखाई देगी V line के V alphabet के जैसी यह आपको दिखाई देती है जबकि उल्टी साइड एकदम अलग लहरदार फंदो वाली पंक्ती जैसी यह आपको दिखाई देती है तो वेफ्ट निटिंग की पहचान कहा है कि आपको यह फ्रंट साइड में आपको कैसी दिखेगी यह आपको वी लाइन के जैसी आपको पं इसमें यह आपको कैसी दिखाई दे रही है इसमें आपको यह जो वी शेप होता है यह आपको वह बनाती भी बार बार दिखाई दे रही है पंग्ती में किस तरह की से बन रहा है आपका वी शेप बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है वेft, अथवा, Film Knit के निर्मान में चार मुख्ये, टाके उप्योग के जाते हैं जो आपकी वेft knitting है इसमें आपके कितने अंदर सब पोइंट है इसमें आपके چार तरह की knitting जो है वो करी जाती है तो जो आपकी वेft knit है या आपकी कितने टाइप्स में यह आपकी चार टाइप्स की होती है सबसे पहले आपकी फ्लैट और जर्सी निट जिसको आप फ्लैट के नाम से भी जानते हो या फिर या आपकी जर्सी निट के नाम से भी आप इसको जानते हो दूसरी है आपकी पर्ल निट थर्ड है आपकी रिबी स्टिच और फॉर्थ है आपकी interlock stitch तो ये आपकी चार तरह की जो आपकी weft knitting होती है ये आपके चार टाइप्स की होती है सबसे पहले हम बात करेंगे है कि आपकी flat और जिसे आप Jersey knit बोलते हो ये आपकी किस तरह की होती है इसे कभी-कभी Flat knit भी कहा जाता है जो आपकी Jersey knit है इसको आप किस नाम से भी बुला सकते हो आप इसको फ्लैट निट के नाम से भी आप इसको बुला सकते हो फ्लैट अथवा जर्सी निट फैप्रिक के सीधी तरफ सीधी समतल लाइने आपको दिखाई देती है मतलब जो आपकी फ्लैट निट या फिर जर्सी निट का जो आपक सीजी तरफ क्या दिखता है इसमें आपको सीजी समतल लाइने जो है यह आपको दिखाई देती है मतलब सीजी सीजी लाइने इसमें आपको फैबरित में दिखाई देती है जबकि कपड़े के उल्टी तरफ आपको परबल आडी या फिर शेक्तिस उबरी लाइने आपको इसीधी तेला एकषर की नीट है। ईस स्टीझ का उप्योग अक्सर बत्खर किया जाता है। जो आपकी यह जरसी जो निट है, इसका अक्सर आपका कपड़ों में, को बनाने के लिए आपका इस्तिमाल किया जाता है, क्योंकि यह तेज एवं सस्ती होती है, क्योंकि आपकी जो यह निट जो, आपकी जरसी जो निट होती है, यह आपकी सबसे ज़् kullan Sciences, से बढने वाला यह आपका प्रोसेस है इससे आपके बहुत जल्दी जो फैब्रिक जो है वो तयार होते हैं दूसी चीज इसमें आपकी कोस्ट जो है वह भी बहुत कम लगती है तो इस वज़े से इस परकार की जो आपकी निट है जो आपकी फ्लैट निट और जो आपकी जर् इसका इस्तेमाल आपके नायलोन के जो मोजे होते हैं उसको बनाने के लिए आपकी टीशट वगएरा को बनाने के लिए आपके स्वेटर वगएरा को बनाने के लिए इन सब के लिए आपकी जो फ्लैट निट या फिर जो आपकी जर्सी निट है इसका सकते जादा इस्तेमाल क कपड़ों को कैसी दिखाए देगी एक जैसी जबकि जो आपकी फ्लाइट और जर्सी निट जो थी यापको कैसी दिखती थी आपको सीधी साइड से या जी लाइन आपको दिखाए देती थी एप इस मतलब आडी लाइने आपको इसमें दिखाई देती थी लेकिन जो आपकी पर्ल निट है इसमें ये आपको कैसी दिखाई देती है इसमें ये आपको दोनों तरफ एक जैसी ही आपको दिखाई देती है इस निट इस्टिच दुआरा कई आकर्शन पैटर्न एवं डिजाइन त कपड़े बनाने के लिए किया जाता है जो आपकी पर्ल निट है इसका इस्तेमाल किन के लिए किया जाता है या आपके जो हैवी जो स्वेटर होते हैं उनको बनाने के लिए या फिर बच्चों के जो कपड़े होते हैं उनको बनाने के लिए इसका इस्तेमाल जो हो किया जाता वो यही है कि आपका पनलिट से जो काम किया जाता है उसकी जो स्पीड है वो बहुत जादा काम है बहुत जादा अराम से इससे काम किया जाता है लेकिन जो आपकी फ्लाइट और जो आपकी जर्सी नेटी उसमें क्या होता है उससे आपका काम जो हो बहुत स्पीड से किया जा होट कि छृप के कपड़े के डोनों तरफ वालत की कोलंप बनाती है मतलब जो आपका रिप जो एस्टीच है यहापके डोनों तरफ कैसी मतलब किस तरह कैसे यह आपको दिखे रहुए आपके कपड़े के दोनों तरफ आपको वोल्स के जो कॉलम होते है ठीक है वो आपको बनाती भी दिखाई देते हैं यहाप पर वोल्स क्या बताया गया है कि वोल्स हमने क्या पढ़ा था कि वोल्स आपकी जो चोड़ाई में जो दिखने वाले जो लूप होते है ठीक है उनको ग्या बोला जाता ह तो यह जो ripp stitch है यह आपकी क्या करती है यह आपके कपड़े के दोनों तरफ आपके चोड़ाई में जो आपके लूब डाले जाते उनकी ये आपको एक इस स्टिच दुआरा ऐसे कपड़े तैयार होते हैं जिनमें अधिक लचीलापन होता है मतलब इस साथ कपड़े तैयार के जाते हैं जिनमें सबसे ज्यादा इलासिटी आपको देगने के लिए मिलती है इस इसिस्टीच का उप्योग ribbing के लिए किया जाता है मतलब यह जो आपकी stitch है यह जो आपकी ribbing stitch है इसका सबसे ज़्यादा जो उगए वो किसले किया जाता है आपकी ribbon के लिए यह किया जाता है जो ज़्यादतर sweater के निचले किनारे पर sleeve cuff पर neckline पर इन सब पर आपको दिखाई देती है यह जातर आपकी कहाँ पर दिखते है जो आपकी ribbing stitch है मतलब आपने sweater वगए आपने देखे होगे sweater के जो neckline है वह पर आपको line लाइन जो आपको नजर आती है या फिर आपका जो sweater के जो cuff है वहाँ पर आपको bottom में आपको दिखाई देती है neckline पर आप लोगों को दिखाई देती है ठीक है या फिर आपको cuff वगएरा पर आपको यह दिखाई देती है इसके बाद है हमारी सबसे last interlock stitch कि आपकी जो interlock stitch है वो होती कह है वह आपको एक जैसा ही आपको दिखाई देता है इससे तयार कपड़े भारी वह मोटे होते जो आपका interlock stitch से जो आपके कपड़े तयार के जाते वह कैसे होते हैं वह आपके थोड़े से भारी और थोड़े से मोटे तरह के आपके कपड़े होते हैं इसके बाद आती है हमारी वार्फ निटिंग ठीक है इससे पहले हमने क्या पढ़ा कि हमारी वेफ्ट निटिंग जो है यह हमारी चार पार्ट में डिवाइड थी सबसे पहले हमारी फ्लैट और जर्सी निट दूसरी हमारी पर्ल निट और थर्ड हमारी इस्टिच और इसे केवल मचीन से ही तरह सकता है दूप अब ही हाथ से करना possible नहीं होता लेकिन जो हमारी वेफ्ट निटिंग थी वेफ्ट निटिंग को हम हाथ से भी कर सकते हैं और उसको हम मसीन के द्वारा भी कर सकते हैं लेकिन जो हमारी वार्फ निटिंग है यह हमारी सिर्फ हमारी मसीन के द्वारा ही करी जा सकती है ये हाथ के द्वारा ये जो निटिंग है ये आपकी हाथ के द्वारा संभफ नहीं है करना परतियक लंबाई के धागे के लिए केवल एक सुई का ही उप्योग होता है मतलब आपके जो हर एक जो लंबाई में आपका धागा है उसके लिए आप केवल एक ही सुई का जो है वो इस्तमाल कर सकते हो प्रन्तु कुछ कपड़ों की नेटिंग के लिए कहीं सुईयों का उपयोग किया जा सकता है लेकिन आपके कुछ कपड़े ऐसे भी होते हैं, जिनके लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग सुई जो हैं, उनका उप्योग इसमें कर सकते हैं, वार्फ निटिंग दो परकार्ट से होती है, जो आपकी वार्फ निटिंग है, उसको हम दो परकार्ट से कर सकते हैं, देखें य यहां पर ऐसे नहीं है आप इसको देख सकते हो यह आपकी मसीन के दुआरा करी जाती है कि इसमें सबसे पहले आता है हमारा जो हमारी वार्फ निट है यह हमारी दो पार्ट में होती है सबसे पहले हैं हमारी टैरी कोट निट कि हमारी टैरी कोट निट जो है वह कैसी होते है औ टेरिकोट निट लगबख पूरी तरह से फिलामेंट थागों से बनाई जाती है। क्योंकि अधिक तेजगती वाली मशीनों का उप्योग करने के लिए धागे एक समान व्यास एवम उच्छ क्वालिटी के होने चाहिए। जो आपके धागे का जो डायमीटर है ठीक है आपके धागे का डायमीटर क्या होना चाहिए वो एक समान होना चाहिए दूसरी आपके धागे की जो क्वालिटी है वो भी हाई होनी चाहिए तभी जाके हम क्या कर सकते हैं जो है वो टेरिकोट निट को कर सकते हैं टेरिकोट निट मसीन द्वारा कपड़े जो आपकी टेरिकोट निट है वो मसीन टेरिकोट निट मसीन द्वारा तैयार कपडों में सम्मानत साधारन या जियोमेटिक डिजाइन होते हैं जो आपकी जो टेरिकोट निट है उसमें आपको किस तरह के डिजाइन आपको दिखने के लिए मिलते हैं जो geometrical जो pattern होते हैं वो आपको जातर इस वीविंग के द्वारा आपको बनते वे दिखाई देते हैं टाइकोट निट द्वारा निर्मित कपड़ों में night suit पुर्सों की shirt dress इत्यादी आते हैं जो आपके टाइकोट जो निट है इसके द्वारा आपके किस तरह के कपड़े आपके बनते हैं इसके द्वारा आपके जो night suit होते हैं वो आपके जादतर बनाए जाते हैं आप जो mail की जो shirt वागेरा होती है वो इसके द्वारा बनाए जाती है जो dresses वागेरा होती है वो आपकी इसके यह निट भिन भिन भागो भारो एवम परकारों में इसपन एवम फिलमेंट धागों से निर्मित किये जाते हैं जो आपकी रैसल निट है यह आपके किसके द्वारा बनाई जाती है अलग-लग वेट के जो आपके धागे होते हैं चाहे वो आपका इसपन धागा हो या फिर व निट है वो करी जाती है इसमें आप भारी से भारी धागे का भी यूज़ कर सकते हो हलके से हलके धागे का भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो और जो आपके धागे की जो लेंथ है वो आपके छोटे टुकडों से मिलके भी बनाए जा सकती है दूसरी उसके लिए आप एक फि डिजाइन द्वारा पैचाना जाता है जो आपकी जो रेसल निट है इसको जाहतर किस चीज से इसको इडेंटिफाइ किया जाता है जो इसके जो इसके कॉंप्लेक्स जो इसके आप बोल सकते हो इंट्रिगेट जो डिजाइन होते है जो इसके इंट्रिगेट डिजाइन बोल सकते हो या फिर कॉंप्लेक्स जो डिजाइन है उनके लेस ये जो आपकी निट है वो आपकी जानी जाती है जो आपके जेट्रिल जो डिजाइन होते हैं उनके द्वारा आप इसको पहचान सकते हो इस निट का उपयोग विबिन उत्पादो जैसे लेस या फिर लेस ट्रिम, स्वेटर, स्विम सूट, कंबल, टैनिस नेट इतियादी के लिए किया जाता है आपकी जो रैसल निट है ठी निट पहले ज़का आपको आपकी जो आपके नहीं आ हफिसे लेस वागरा होते हैं आलारा मोम्हें, कलेक्व का कुल्ट का उपयोग होता है, आपके जो जैसे लेसर लेसे बिविए यूजी होती का जाता है, पहल जादा था क्वथ बार्स कंबल नेट बढ़ाता हिसे तेरी कोट निट और दूसरा आपका रसल निट तो हमने जो आपकी निटिंग क्या होती है निटिंग आपकी निटिंग क्या होती है यह आपका जो वस्त्र है यह आपका लूप से क्या मतलब यह जो आपका वस्त्र होता है यह किस से बना जाता है यह आपके धागों का जो कर सकते हैं दूसरा हम इसको ओलग-लग तहगों से भी अपनी निटिंग कर सकते हैं जो निटिंग यह आपकी दो parts में divide है पहली आपकी वार्फ निट और ओर दूसरी आपकी traverse Neat जो आपकी召्सिरी यह आपकी हाँस से भी तरसे चाना जा सकते हैं दूसरा इसको आप machine में डिवाइड है यह आपकी चार पार्ट में डिवाइड है और इसका जो सर्फेस जो आपको दिखाई देता है मतलब जो आपको वैफ निटिंग में जो आपको सीधी तरब जो आपको दिखाई देता है डिजैन वह आपको वी शेप में आपको इसमें दिखाई देता है जो Thank you.